भूद चाई है, मैं आपके साथ में हूँ, हाहँे हालात में कलीशा एक हाली है, लेकिन प्रमेश्वर के अनुगराद दिया से हम आपके साथ में हैं, जाए चोटा स्क्रीन में हैं, जाए मेडियाम साइज स्क्रीन जाए बड Assistant में, यह साथ हमारे आउाज की सुनते हों कि प् हम साथ में प्रमेशुवर के वच्ण में देखेंगे और सिखेंगे कि क्या वो चाहता है हम से प्रवित रात्मा से हमारे पलत मा कि वो हमारे हुर्दे से kėशित करेगा क्यों है प्रातन के लिए? प्रमेशुवर धन्यवाद देते इस दीन के लिए और जैसे हम अपने परिवार के साथ में चाहे हम जहां हिए यहां भी है, जैसे है हम जानते पताफ मेश्वर की आपके हात में सब चीजेे है और खासकरा मपराफन करते हैं, जैसे यह वचन आएगा आपका योश्रत के हर एक हिरदे से Toyot करेगा और हम सही के यह जाने कि क या आप चाहते हैं हमसे और कैसे हम यह वचन को अपने जीवन में लागू कर सकेंगे, कि हम आपको प्रसंद कर पाएंगे, धन्यवाद पिता प्रमेश्वर इस वचन के लिए यही प्रात्न करते हैं, कि आपके पवित्रात्मा एक खास रूप से अविशेक कर दे इस वचन को और हर एक जन जैसे वे सुनेगे, धन्यवाद प्रमेश्वर आपका महिमा और बड़ाई हो इस मसी के नाम से, एमेन, एमेन, तो अगर आपके अपने बाइबल को ले ले, आप जा भी है, और हम पूराने नियम में दिखेंगे दूसरे इतिहास की किताब, Second Chronicles, Second Chronicles, दूसरे इतिहास की किताब, और मैं आगर करता हूँ कि आप अपने अपने जहां भी है, घर पर है, जाएसे भी है, अगर हो सकते हैं, तो अपने बाइबल को ले ले, साथ में, अगर चाहे तो अचारे एक पेंसल भी ले ले ले, या नोटबुक ले ले ले, और आप बाइबल में माक कर सकते हैं, या लिख सकते हैं, नोट्स की, जैसी से हम इस पर बाचित करेंगे, और आपको बतलाएंगे, समझाएंगे, कि प्रमिश्वर ने क्या दिया है हमारे लिए, तो आप इसको स्विकार करें, प्रमिश्वर का बचन, और नोट डाउन कर लें, कि आप उसको उस पर धियान दे सकेंए, तो दूसरा इतिहास की किताब 2 Chronicles 34 से हम पढ़ेंगे, और मैं हिंदी में पढ़ूँगा, 2 Chronicles 34, जब योश्या राज करने लगा, तब वो आट वरस का था, और यरुश्याम में 31 वर्ष तक राज करता रहा, उसने वो किया जो यहुआ का दृष्टी में ठीक है, और जिन मार्गो पर उसका मुलपुरुष दावुद चलता रहा, उन्ही पर वो भी चला करता था, और उस से ना तो दाहिने और मुड़ा, और ना बाई और, वो लड़का ही था, अर्था उसको गदी पर बैठे ठीक, आट वर्ष पूरे भी ना हुए, थे कि अपने मुलपुरुष दावुद के परमिश्वर की खोज करने लगा, और बारुए वर्ष में वो उचे स्थानों और आरोश नाम मुर्टो को, और खोदी और चली हुई मुर्टो को दूर करके, यहूदा और येरुशलम को सुद करने लगा, तो यह पद में आपके लिए पढ़ा हूँ, मैं सिर्फ तीन वर्ष पढ़ा हूँ, वर्ष बान से वर्ष त्री, लेकिन जो पूरा चप्टा अगर आप पढ़ेंगे समय लेकर, इसमें ये एक छोटा बेटा का कहानी है, उसका जीवन, वो सिर्फ आठ साल के था, जब उसको यहूदा, राजा स्तापीत किया गया, और आठ साल बच्चा एक राजा होना, कोई मामूली से बात नहीं है, लेकिन अगर ये जो कहानी है, यहूदा के जीवन के जीवन के बारे में जानना है, तो ये जानना है कि जो साया का जो दादा, ग्रेंट फार्दा, मना से, अगर आप चप्टा 33 में पढ़ेंगे, तो मना से जब बारा साल के था, वो यहूदा का राजा हो गया, लेकिन अगर चप्टा 33 विस टू में पढ़ेंगे, कहता है कि वो प्रमेश्वर के आख में, यहूदा के आख में, यह डिस्टी में बुरा किया, वो यहूदा के रास्ता से अलग होकर भटक गया, और वो क्या करने लगा, मूर्ति पूजा करने लगा, अगर आप पूरा चप्टा 33 पढ़ेंगे, तो देखेंगे कि सिर्फ मूर्ति पूजा नहीं, लेकिन वो क्या करता है, प्रमेश्वर के भवन में वेदी बना कर बली चड़ाता था, दूसरे दूसरे देवी देवता के लिए, और सिर्फ वो नहीं लेकिन वो जादू तोना में जो विट्सक्राफ्ट, सोश्री वो सब में दूस्त आत्मा के कार्ये में लग गे, और ऐसा बुरा बुरा चीज होने लगा, प्रमेश्वर के दृस्टी से वो दूर हो गया, विरूध हो गया, और एक ऐसा समय आया, जब उसके उपर आपती आया, तब वो रिलाइस किया, और फिर वो पस्चताप किया, परमिशुर के पास आया, परमिशुर को समा करे दिया और मनसे जो था, क्या किया ये राज़ा, जितने मूर्ती और जो मनुष्के बनाई हुए हाथ से बनाई हुए वस्टो थे, देवी देओतिया के जो वस्टो थे, वो सब बोटोर कर उठाकर और शहर के बार भार भा दिया, डंब कर दिया, फिर क्या होता है, जब ये राज आमाने से मर जता है, गुजर जता है, तब उसका बेटा राज करने लगता है, और उसका बेटा का नाम एमन, एमन ट्विटीटू इस ओल्ड था, लेकिन ये एमन बाप से बढ़ करता है, वो जतना उसका बाप बुरा काम करता था, ये उसका दुगना करता था, और क्या होता है अगर चप्टर 33 वर्स 22 में आप दिखेंगे, कि वो प्रमिश्वर के जिसी वो भी बुरा करने लगा, और वो क्या करता है, उसका पिता का जितना मुर्थी और जो देवी देउता के वस्तुए थे, सब बोटोर कर लाकर, फिर स्थापित करके, फिर बली चड़ाने लगा, वेदी पर और उनको सेवा करने लगा, पूजा करने लगा, लेकिन क्या होता है कि यह जो आइमौन थे, दो साल सिर्फ राज किया और उसका हत्या उसको मार दिया गया, कई लोग ने उसको मार दिया, मार दिया, और क्या होता है कि यहुदा के लोग, आइमौन के जो बेटा था, वो सिर्फ आठ वरस के था, उसको लाकर राजा बना दिया, और यहां से जो सहिया जो आठ वरस का था, उसका कहानी शुरू होता है, तो यह अब जान ले कि जो सहिया का पिता बुरा वेक्ती था प्रमेशोर से, और बाइबल के था कि यह आएमौन, जो सहिया का पिता, वो कटोर दिल के था, उसने अपने आपको दिन नहीं किया और पस्चताप नहीं किया, और जो सहिया का दादा, वो भी प्रमेशोर से दूर हो गया था, तो ऐसा हालात में वो बड़ा हुआ है, जो सहिया, आठ वरस का है, वो सिर्फ बुरा ही देखा, उसके पिता, उसके आदादा, लेकिन कही ना कही से, उसके ग्यान था, यहुआ प्रमेशोर के बारे में, वो जानता था, कि जो राजा दाओद एक समय इस्रेल का राजा, उसके बारे में जानता था, और वो किस प्रमेशोर को सेवा करता था, तो जब जो साया आठ साल करता, जब वो राज करने लगा, वेस्टू, चप्टर 34 वेस्टू में कहता है, कि यह चोटा बालक, जो चीज प्रमेशोर, यहुआ प्रमेशोर का डिरिस्टी में ठीक था, वो ही किया, वो ही किया, और अपने महापूरुश दाओद के रास्ता पर चलता था, और ना दाए और ना भाए और मुड़ा, यह एक छोटा बच्चा को यह काम अगर वो करता है, तो सोचने ला बात है, अगर आप दूसरा राजा जो सेकंड किंग्स है उसमें पड़ेगे तो यही जो साय के बारे में बतलाता है, उसके पास एक माँ था, जे डाइडा उसका नाम, अवसाइद, उसका माँ उसको परमेशोर, यहुआ परमेशोर के बारे में बतलाता था, तो यह छोटा बालक, आठ साल का, उसके हिर्दे में परमेशोर का बारे था, और वो जो चीज़ परमेशोर के लिए ठीक था, वो करा, तो पहला चीज़ देखते हैं कि जो सहा है, वो खोज करा, खोजी करा, परमेशोर यहुआ का, और फिर कहता है कि वेस्ट्री में, कि जब वो, for in the 18th year of his reign, जब वो 16 सार का हो गया, 16 यह उड़, उसने परमेशोर, जो राजद दाओद का परमेशोर है, उसको खोज करने लगा, बाइबल कहता है, चाहिए आप, आपने आपको सोचते होगे कि मैं छोटा हूँ, अभी मेरा समाएँ नहीं है, लेकिन, मैं आप से कहना चाहता हूँ, कि कोई ऐसा समय नहीं है, कि आप परमेशोर कोई खोजी नहीं कर सकते हैं, अगर आप अपने आपको छोटे सुचते हैं, यही समय, यही ठीक समय खोजी करना, और एक और एक चीज हमें जानना है, सोचना है इसके बारे में, कि हमारे हालात चाहे जैसा भी है, हमारे जो पास्ट है, पुराने जो बीद गए है, चाहे जैसा हालात है, वो हमारे जो आने लाकल के डिफाइन नहीं कर सकता है, वो नहीं बतला सकता है कि हमारे आने लाकल क्या रहेगा, हमें अपने आप को बनाना है जो हमारे आने लाकल हमें चुनना है कि हम किस रास्ता को लेंगे क्या करें गए क्या चुनना है हमे और इसमें अगर आप कोई माता पिता है बच्चे है आपके आपके लिए एक सबक है कि हमें जानना है कि हम अपने बच्चे को क्या शिक्षा देते हैं कि जब वे बड़े होएंगे जब वे समझ में आएंगे तो वे किस रास्ता को चुनेंगे ये जिम्मादारी हमारे उपर आता है फिर अगर हम आगे दिखेंगे तो पहला चीज जो साया जो है वो खोज करा किया दूसरा चीज हम देखते हैं बाइबल कहता है कि वो ये जो साया यहूदा को सुद करने लगा बाइबल कहता है कि वो जगा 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 जाने लगा और जो मुर्ती थे और जो हाथ से बनाने हुए जो मुर्ति थे, जो पुजा और जो वेदी का चीज थे, जो देवी दियोता के चीज थे, उस सब वो बोटोर कर और तोड़ फाड़ करने लगा, बाइबल डीटेल में बताता है कि वो एक एक चीज से क्या किया, वो इसको पीस-पीस कर डस्ट कर दिया, मिट्टी में मिला दि और चीजों को काट काट कर तोड़ दिया, और जो पुजाड़ी थे, उस समय जो मर गए थे, उनके कबर पर जाकर छीट दिये, और फिर इंट्रेस्टिंग तिंग है, आप वेस्ट फाइम में दिखेंगे, कि कहता है कि वो जो हड्डिया थे, जो पुजारी थे, जो मर गए थे, जो देवी दियोत्या के पुजारी, जो दुस्तात्मा की पुजारी, वे जो मर गए थे, उनका हड्या कबर में निकाल कर, उनको वेदी जो वेदी जो इस्तिमाल करते थे, वो वेदी पर रखकर, उस हड्या को भी जरा कर, और राक कर दे इतना क्रोध और करकर ये जो सहा है जो राजा था वो चाहता था कि जो जतने पुराने हुए चीज जो बुरे हुए बुरे चीज बिते हुए कल का वो सब को नाश कर दे, मिठा दे कि उनका नाम निशान नहीं रहे जाए ये उसका इच्छा था और वो सिर्फ सोचाने बोलाने लेकिन वो खुद किया और इतना हद तक गया कि वो मरे हुए लोग का हड़ी निकाल कर जरा कर राक कर दिया वो इतना उसका हिर्दे में जो डिटेमिनेशन था पुराने चीज को हटाने के लिए ये अगर आप अच्छे सुचेगे तो ये एक पस्चताब का कारिया था रिपेंटेंच जो पस्चताब का में उसके मदल है कि तू अपने एक रास्ता से घूम कर टोटली डिफरेंट रास्ता जाता है लोट कर घूमता है और क्या होता है कि जो पुराने हुए चीज है सब चीज मिठा देता है सिर्फ अलगने करता है जैसे उसके दादा किया था उसके दादा सा मुड़ती और जितने चीज था पुजा और देवी देटा और जो जादू तोनाला चीज सब लग जाकर शाहर के बाहर भा दिया था तो उसका बेटा आ जाकर फिर बोटोर कर उसने ठान लिया कि आपसे हम भायगा नहीं सब चीज हम उसको कॉंप्लीटली डिस्ट्रोय कर दूगा एदम नास कर दूगा कि कोई लवट के उसके बारे में सोची भी नहीं इतना हद तक वो पस्चताब किया घूम फिर गया पुराने जीवन के बारे में और हमारे लिए यह सबग है कि जब हम अपने पूराने जीवन से निकलते हैं अपने पूराने आदतों से निकलते हैं हम क्या हम सिर्फ किनारे कर देते हैं जैसे जुसाय का दादा ने किया कि हाँ अचाब हम नहीं करता हैं अगर समझ लो आप एक बुरे आदत है तामाकू यह शिगरेट प द्रो में रख देते हैं और कहते हैं आज से हम छोड़ दिये तामाकू पीने की लेकिन हम प्रिटिस हुआ है दो तीन रोज बाद जब जब भी आप ड्रो खोलेंगे आप देखेंगे पेकट आपके अमाल आएगा यह सायद आपके बेटा बेटी भी वह देखता है फिर मैं जानते हो कि इसायद दो तीन चाहिए देखते हैं एक हबता बाद आप फिर वह सिगरेट को उठा लेंगे लेकिन जो साया क्या क्या वो तमाकूला पेकट लेकर उसको पीस कर चीर कर जरा दिया कि लोड़ कर फिर वह देखाएगा नहीं इसको बोलते है रिपेंटन्च यह पस्तताब किया और यह जो साय राजा जो था ऐसा ही किया और यह सबक हम से हम सीख सकते हैं कि अगर हमें सच मुच में पस्तताब करना है हमें मुड़ना है सब चीज जो पुराने बात है उसको हटाना है जब हम प्रमेश्व और इसमसी को स्विकार करते हैं पुराने बात है सब चीज खतम हो जाता है, अब सब चीज नया हो जाता है, और यह पस्तावा, यह चीज जुसाया ने किया, तीसरा चीज हम देखते हैं, कि उसने फिर बनाना शुरू किया, रिबिल्डिंग फेज, रेस्टोरेशन, चप्टर 34, वेस्ट 8 से अगर आप पड़ेंगे, तो यह एक लंबा पाद है, वेस्ट 8 से लेकर, वेस्ट 28 ले, इसमें आपको डीटेल मिलेगा, कि जो साया क्या क्या चीज किया, परमेश्वर का जो भवान है, जो तूटने वाला, तूटने लगा था, जिसमें बुरे-बुरे चीज होता था, उसको कैसे वो फिर से बनाने को शुरू किया, और जब वेस्ट 8 से शुरू इंदा 18 तिया उफिस रेंग, यह फिर भी जवान था, 18 प्लस 8 अगर करेगा, तो 20 में आता है, उसका वो सिर्फ बच्चा है, फिर व वो क्या करता है, अपने लोगो को बुलाता है, कुछ-कुछ लोग जो डिफरंट डिफरंट कारिये में उनका, उस्ताद थे, और वो क्या करते है, plan करते हैं कि कैसे प्रमेश्वर के जो भावान है उसको फिर से रिप्या करना है बनाना है और वो क्या आगरता है लोगों को काम देता है काम नोकरी पर लगा देता है और प्रमेश्वर के भावान का जो rebuilding phase है restoration वो शुरू हो जाता है और west 12 में कहता है कि जो आदमी थे वो पूरे विश्वाग स्योग से काम करते थे और क्या होता है अगर आप आएंगे west 14 में west 14 में जो यहुदा में याजक था वही परमेश्वर के भावान में जैसे जैसे वो सब चीज बनता था चीज निकाला जाता था सफा करता थे सफा करते थे तब वहां अंदर से एक बुक को निकाले पाए और वो बुक जो किताब था परमेश्वर का विवस्थ था जो मुसा ने दिया था अब यह सोचने ला बात है कि इतने दिन क्योंकि जो साया का जो पिता और आजा इतना बुरे-बुरे काम करते थे ऐसा समय आ गया था कि परमेश्वर का जो वच्छन था विवस्थ था वो हिरा गया था वो खतम हो गया था लेकिन परमेश्वर हमारे महान अपना वच्छन को प्रिजर्व करके रखा था प्रोटेक करकर रखा था संभाल कर रखा था वो इस भवन में कोना में कहीं लुका छिपा रखा था और वो पाया गया इस समय और आप अगर सोचेंगे कि अच्छा इतना दिन जो सहे जो राजा था बीना परमेश्वर की जो विवस्था है जो नियम हम से जो बाइबल हम कहते है पुराने जो मुशा का लिखा हुआ वचन परमेश्वर का उसके बीना कैसे वो यहुआ परमेश्वर के बारे में जानता था कैसे उसके रहा पर चलता था ये मै जैसे मैंने कहा साइद उसका मा शाइद वो देखा आठ वरस के था अपने आजा को भी देखा था कि वो पस्टताब कैसे किया प्रमिश्वर के कैसे सेवा किया ये सब वो शीक कर आया था तो हमारे लिए यह एक शिक्षा है कि हम अपने जो बच्चे आने जो आएगा बच्चे बाद में या अभी है बच्चे हमारे नाती पोते उनके जीवन में हम क्या डालते हैं क्या हम उनको भी शिक्षा देते हैं और एक ऐसा समय हमारे पास अभी एतने बाइबल होगे है फाउन में भी रहता है पड़ा रहता है इदर-दर कि हम उसका जो मूले उसका वेल्यू साइध हम कम करने लगते हैं लेकिन इनके लिए जब ये बुक को पाया तो उनके लिए जो पैसा सोना चांदी से ज़्यादा बढ़कर ये परमेशुर का विवस्ता था और वे तुरंथ राजा के पास ले गया और अगर आप देखेंगे वेस्ट 19 तो जैसे तो ये वेक्ती जो ये विवस्ता ले गया राजा के पास उसने पढ़ने लगा राजा के लिए और जब वेस्ट 19 में जैसे राजा वो वचन जो निया में विवस्ता है उसको सुना अपने कपड़े वो च गहरा दुख हुआ उसका जब ये विवस्ता को सुना क्योंकि इतने दिन वो जानता था क्या सही है क्या नहीं सही है लेकिन जब वो अपना जीवन और जो चीज यहुदा के लोग करते थे और करते हुए आए जब प्रमेशुर का विवस्ता से कुमपया किया तो प्रमेशुर का विवस्ता यहा था और वए यहा था वो दुख में विलाप करते हुए रोते अपना कपड़ा चीर दिया कि वए कितने दूर हो गए थे प्रमेशुर के इसमें हम क्या सिकते जब हम पस्तताब करते हैं प्रमेशर करें जब खोजी करते हैं फिर पस्तताब करते हैं जब अपने बुरे काम से हम मूड लेते हैं तो हम अपने जीवन को रिबिल्ड शुरू करने लगते हैं बनाने लगते हैं बढ़ाने लगते हैं हम कैसे कैसे लोग के साथ में मेल मिलाप करते हैं हम क्या क्या चीज सुनते हैं क्या क्या चीज अपने अंदर को लेते हैं स्विकार करते हैं क्या क्या चीज हम देखते हैं क्या क्या चीज हम पढ़ते हैं यह सब हमारे जो आत्मिक जीवन के लिए यह तो हमें तोड़ देगा यह हमें बनाएगा और योश्या क्या करता है वो चुना कि हम प्रमेश्यों के भवन को बनाएगा और प्रमेश्यों ने कहा कि हमारे जीवन उसका भवन है हमारे शरीर उसका भवन है कैसे हम अपने शरीर को बनाते हैं कैसे रिस्टो करते, कैसे रिबिल करते, क्या क्या चीज हम अपने जीवन में स्विकार करते, क्या ऐसा ऐसा मित्र है हमारे जो हमें गलत-गलत रास्ता में लेग जाते, नेग्टिव जो सोच है, विचार है, चीज है, वो हमारे हमें हम स्विकार करते हैं, क्या हम भले-भले चीज, आज कल फाउन में और टीवी में अतने बुरे-बुरे चीज है, हम देखते हैं, सुनते हैं, जो सीरीज है, बोलीवुड, जो सोंग्स, देंसे हैं, फिलम्स हैं, इंग्लिश, कुछ अच्छा नहीं आता है, क्या हम चुनते हैं, क्या हम चुनते हैं सुनने के लिए, घर पर दिन भर कौन स्टेशन ओन रता है, नवतरा मिर्ची की, क्रिश्टन स्टेशन की, हमें दिन भर प्रमेश्वर का वचन हम सुनते हैं, कि वो हमें उच्छाइद करें, हमें बिल्ड करें, जैसे ये राजा वचन को सुना, वो गिड़ गिड़ाया, क्या जब हम वचन सुनते, वो वचन क्या हमारे हिर्दे में टक कर लेता है, हमें का अगर नहीं करता है तो हम वो ध्यान नहीं देते हैं उस वचन को हम घहराई रूप से स्विकार नहीं करते हैं हमें अपने जीवन को बढ़ाना है बिल्ड करना है ऐसा नहीं है कि हम इस मसी को स्विकार कर लिए आप वो सब चीज करेगा यह जो जो सय राजा है वो सिर्फ राज पर बाइट कर गदी पर बाइट कर और नहीं एक्सपेक करा सब चीज हो जाएगा अगर आप अच्छे से पढ़े वो साथ साथ गया उनका वो तोड़ फाड़ किया फिर साथ में उनका प्रमेश्वर का जो भावा ने उसको बनाया हमें अपना जीवन, अपने जो पुराने आदते उसको तोड़ कर हाटाना है फिर अपने जीवन को बढ़ाना है हमें वचन पर ध्यान देना है, अधियन करना है, समय बिताना है अपने परिवार के साथ में, अपने बच्चों के साथ में उनको समझाना है प्रमेश्वर का वचन उसका विवस्ता क्या चाहता है अपने जीवन में हम क्या सुईकार करते है चुशाया के तरह हमें कोशिश करना है सिर्फ कोशिश ने हमें महिनत करना है अपने जीवन को बढ़ाना है अपने जीवन को बनाना है उठाना है कि जिसमें प्रमेश्वर जब देखे वो प्रसंद हो ए आखरी में वेश्ट 29 से डिखते हैं जब वो शूद करने का काम यहुदा में प्रमेश्वर के जब भावा ने उसको बनाने में समाप किया तब उसने क्या किया वेश्ट 29 वो सब लोग को इखटा किया, हर एक जन को, और परमेश्वर के भवान में गया, और उसका वचन सुनाया गया, और राजा जुसायन एक मननत माना, एक वाचा बांदा परमेश्वर से, कि हम परमेश्वर के रास्ता पे चले गए, कभी हटेगा ने, उसके जितना जो कमांज है, आगया को हम पालन करेंगे, जितना निया में उसको उसको पालन करेंगे, उसको पालन करेंगे, कभी हटेगा ने, जो कुछ उसके विवस्ता में लिखा है, उसके वचन में लिखा है, वो पालन करेगा और उसने अपने ही वाचा बांदा और जितने लोग उसके नीचे थे उसके मूल के लोग सब को ये वाचा बंदवाया प्रमेश्वर से और लाश में कहता है कि वे वाचा बांद कर प्रमेश्वर के रास्ता से हटाने हम इससे क्या सीख सकते है जो चीज जो साया ने किया एक commitment बना है एक covenant बना है प्रमेश्वर से वाचा बांदा कि वह प्रमेश्वर ही सब चीज रहेगा और कुछ नहीं आएगा उसका प्रमेश्वर के साथ बीच में हमारे लिए कही चीज प्रमेश्वर के सामने आए जाता है हमारे लिए प्रमेश्वर के बीच में आए जाता है और रिष्टा में रुकावट आजाता है लेकिन जो साया जो चीज किया उसने खोजा खोजी किया प्रमेश्वर का पस्तताब किया फिर अब जो प्रमेश्वर का भवन बनाया, फिर से बनाया, और फिर एक बाचा बादा, कि प्रमेश्वर यहुआ कहीं सेवावे करेंगे, हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए यह एक खास शिक्षा है, जब हम अपने सब पाप से, सब बुरे आदर काम से हट जते हैं, पस्ताप कर लेते हैं, घूम लेते हैं, फिर लेते हैं, अपने जीवन को हम कैसे सुधारते हैं, अपने नहीं होता है, हमें मैनत करना है उसमें, फिर हमें वाचा बनना है प्रमेश्वर से, कि हम लोट कर मुड जो विचारे, बुरे सोचे, वो सब में नहीं फिर जाएंगे, लेकिन हम बढ़ते जाएंगे परमेश्वर के, जो आगया को पालन करेंगे, जो परमेश्वर का इच्छा है, हमारे जीवन के लिए वो पुरा करेंगे, अपने परिवार के साथ, जिसे जुश्वा ने कहा था, कि मैं पुरे परिवार के साथ, परमेश्वर यहुआ ही का सेवा करूगा, और ये वचन, सिर्व आपने, आपका पुरा परिवार, आपके बच्चे, आपके माबाब, आपके पती-पत्नी, सब को ये वचन, साथ में वाचा बनना है, और साथ में आगे बढ़ना है, जो पुरा ही समय, हम अपने कार्ये में वेश हो जाते हैं, ऐसा ऐसे समय आता है, ऐसा समय आता है, जहां जो अच्छा है, जो बुरा है, उसमें फर्क नहीं रह जाएगा, क्या हम दुनिया के साथ में हम उस तरफ भटके, कि क्या हम चुनते हैं कि नहीं, मैं उस सब चीस से अलग रूँगा, मैं परमेश्वर यहुआ का रास्ता पे चलूँगा, मैं ना भाय और ना डाय, जो लेफ्ट ना राइट को मुड़ूँगा, मैं सीधा ही परमेश्वर का निशाना, जो क्रूश से उसका निशाना रखूँगा, उसके राह में चलूँगा, जो परमेश्वर चाहता है उसके जो वच्छन के अनुसार अपना जीवन वेतित करूँगा, हमें जानना है कि हम चाहे जो भी हो, चाहे जहाँ भी हो, हमारे जो बिते हुए कल चाहे जाइसा भी हो, हमें जानना है कि परमेश्वर ने हमें चुनाए हमें अलग थेराया है हमें वो चाहता है हमें एक एक ऐसा जीवन वेतित करने जो और लोग को देखलाता है कि परमेशोर एक सचा परमेशोर है हमारे जीवन लोग देख के जानना चाहिए कि हम परमेशोर के सिवा करते हैं हम ऐसे लोग नहीं है जो इस दुनिया के साथ साथ हम भैते है चलते हैं हमें अगर आप साथ अपना जो इसाइज जीवन है मसी जीवन साथ उतना गहरा है रूप से आप उस पर नहीं चलते हैं अपने जीवन वेतित नहीं करते हैं यही समय है आप देखते हैं कि क्या होता है दुनिया में हमारे ध्यान ये भीमारी पर है हमारे नोकरी पर है कि क्या होगा कि हमें उस पर से अपना ध्यान हटाना है हमें खोजी करना है परमिश्वर क्योंकि वही जो है हमारे लिए सब कुछ है हमारे सवालों का जवाब वही है हमें खोजी करना है परमिश्वर अपने पुराने जो जीवन है, आदतों है, उससे हटना है, जो कुछ, जो मुर्ती और जो वस्तुए है, जो परमेश्वर के जगा ले लेता है, उसको हम मुर्ती बोलते हैं, आइडल्स बोलते हैं, जो परमेश्वर से जब हम हमारे जो वोशिप हैं, उसमें बाधाय आता है, साहिध हमारे फाउन हैं बोजश्ती फाउन पर हमारे फाइस्बूग अकाउंट है हमारे लिए पैसा हैं खोशिष करते हैं खली पैसा बनाए कि ऐसे जो चीज अभी समय जैसे अभी मैं प्रचार करता हूँ अभी साइध सड़े आठ बजे संडे सेविश हम जानते हैं यह होन यह वचन को सुनेंगे तो क्या होता है वो सोका यह सब चीज एक मुर्थी बन जाता है आईडल बन जाता है परमेश्वर का जगा ले लेता है वो अब जो साय जही से वो किया वो सब चीज खुद हटाया अपने नहीं हटता है अभी करना है वो जो साय आठ वरस के था उसने नहीं किया कहा कि अच्छा रही हम तुरह बढ़ाई जाएगा और तुरह दीन राज कर ली राज के थौरा बढ़ाएली तब हम शुरू करेगा, वो तुरंथ शुरू किया तोड़फोड करने के लिए, परमेशुर के भवन को बनाने के लिए, खोजी करने के लिए परमेशुर यहवा को, और उसे वाचा बांदा, हमें यह करना है, पहले हमारे जीवन, फिर हमारे परवार के साथ परवार के साथ और जब हम ये दो चीज़ संबाल लेते तो जब हम एक खटेट कलीशिया में एक साथ में एक दूसरे के साथ में बीना कुछ मन मोटाओ बीना कुछ बाद विवाद हम एक साथ में प्रमेश्वर के जब सेवा करते हैं तब प्रमेश्वर प्रसंद होता है कि ने हम प्रात्ना करें प्ता प्रमेश्वर धन्यवाद के वचन के लिए जो कुछ हम सेखते हैं हमें मदद कर प्ता प्रमेश्वर की हम वो चुनाओ करें कि हम जो दुनिया के लोग उनके तरह नहीं जीवन प्रन्वेतित करें हम चुने हुए लोग है आपका हम अलग ते रहे हैं और आप चाहते हैं कि हम इस दुनिया में नमक और जोती के समान रहे कि लोग हमें देख कर जाने की हम अलग साए वे हमें देखकर चाहेंगे कि जानने के लिए हम किसको सिवा करते हैं हमें मदद कर पता प्रमेश्वर अपने पवीतर आत्मा के द्वारा हमें माफ कर कि हम भटक गए हम और चीजों में हमारे ध्यान हो गए दुनिया की चीज में कि हम आपको पहला स्थान नहीं देते अपने जीवन में हम आइडल्स को ला दिये जो आपके जगा ले लिया है हमें माफ कर हम पर कृपा कर पता प्रमेश्वर यह मारे प्रात्न है और हमें उठा हमें दिखला कि हमारे अंदर में क्या क्या कमजोरी है क्या क्या गरबड़ी है कि हम उसको सुधार सके उसको तोड़ कर हटा सके और फिर उसको बढ़ाएं बनाएं कि हम आपके और खरीब आ सके धन्यवाद प्ता प्रमेश्वर हर एक जन जो इस वचन को सुने सपर ते राविशिक्ता और आशिश्रे इस्व मसी के नाम से एमें